इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अपने विंडोज़ के किसी भी लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में वर्ड की कोई भी फाइल को Gmail से कैसे भेज सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर ये एक फ़ाइल है, इसे मुझे अपने फ्रेंड को भेजना है। ये वर्ड एम एस वर्ड की फ़ाइल है, तो कैसे भेजे यहाँ पर मैं बताऊंगा, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप विंडो बटन को दबा लें और अपना कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर ले। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एज है तो एज सर्च करके उसे ओपन कर लें, फायरफॉक्स है वो ओपन कर लें, या अगर आपके पास इंटरनेट एक्सप्लोरर है तो वो ओपन कर लें, या फिर अगर गूगल क्रोम है तो वो ओपन कर लें। मैं यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन करूँगा। गूगल क्रोम ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो अब आपको यहाँ पर मेक श्योर करना है कि आप अपना जीमेल अकाउंट लॉगिन कर लें। आपका यहाँ पर जीमेल अकाउंट इस तरीके से लॉगिन होना चाहिए। अब इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है जीमेल, तो जीमेल लिख के और इसे सर्च कर दें। सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जीमेल का, इसकी वेबसाइट होगी mail dot google dot com, इसे क्लिक करें और ओपन कर लें। और इसके बाद आपको कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको दिखेगा कंपोज, कंपोज पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको साइड में एक पेज ओपन हो जाएगा और सबसे ऊपर लिखा होगा यहाँ पर टू, टू में सामने वाले का नाम लिखना है। जैसे मैं लिख देता हूँ जिसको मुझे भेजना है उसका मेल यहाँ पर डाल देता हूँ, सामने वाले का ईमेल डाल देना है। तो सामने वाले का ईमेल मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट में हम क्या भेज रहे हैं, फाइल भेज रहे हैं वर्ड की, तो फाइल वर्ड ऐसा लिख दें या जो भी आप टाइटल डालना चाहते हैं यहाँ पर डाल दें। अब यहाँ पर ब्लैंक पे क्लिक करें और इसके बाद ये पिन का ऑप्शन आएगा अटैच फाइल्स का, इस पे क्लिक करें। तो यहाँ पर छोटी सी विंडो ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर आपकी फाइल ढूंढनी है, तो मैंने डेस्कटॉप पे रखा था तो मैं डेस्कटॉप से ढूंढ लेता हूँ। अगर आपको कहीं और है आपकी फ़ाइल तो आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं। तो मेरी फ़ाइल ये रही, मैं इस पर क्लिक करूँगा और ओपन कर लूँगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये फ़ाइल यहाँ पर सेलेक्ट हो चुकी है। अब सिंपली आपको इसे सेंड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे सेंडिंग लिख कर आ रहा है और सेंड हो गया है। तो आपका मेल चला गया है सामने वाले के पास। तो जो भी आप मेल सेंड करते हैं आपकी सेंट लिस्ट में आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप यहाँ पर सेंड पे क्लिक करें और देखिए यहाँ पर हमने अभी जो मेल भेजा है वो यहाँ पर मौजूद है। तो आप जो भी मेल भेजेंगे यहाँ पर आपको शो हो जाएगा।